महिला के कई टाइप के सिक्रेशन प्राइवेट पार्ट से रिलीज होते हैं, उनमें से जो एक सिक्रेशन है, एक टाइप का जो सिक्रेशन है वो महिला को ये बताता है कि उसका फर्टाइल टाइम चल रहा है, यानी महिला का अंडा बाहर निकल रहा है। और जो महिला चाहती है जल्दी से जल्दी प्रेग्नेंट होना या उनको लंबे समय से ट्राई करते हुए हो गए और वो प्रेग्नेंट नहीं हो रही, तो इस सिक्रेशन को, जो प्राइवेट पार्ट के सिक्रेशन को, यानी महिला की खुद बॉडी ये संकेत देती है, इस संकेत को पहचान के वो जल्दी से जल्दी प्रेग्नेंट हो सकती है। अब ये सिक्रेशन महिला के प्राइवेट पार्ट से कई टाइप के होते हैं। जैसे सबसे पहला सिक्रेशन होता है कि महिला की जो पीरियड साइकिल आती है उस टाइम जो सिक्रेशन बाहर आता है वो ब्लड होता है, रेड कलर का होता है। इसका मतलब महिला का ये ब्लीडिंग टाइम चल रहा है, तो इस दौरान कोई प्रेगनेंसी नहीं होगी, क्योंकि जो पिछली साइकिल चल रही थी उसमें प्रेगनेंसी ना होने की वजह से जो गर्भाशय की दीवार तैयार हुई थी वो टूट टूट के बाहर आ रही है। इन दिनों कोई प्रेगनेंसी संभव नहीं है। वो एक अलग बात है कि आप, अ, महिला से डिस्टेंस मेंटेन करते हैं हाइजीन की वजह से, ना कि वहाँ प्रेग्नेंट होने की कोई संभावना नहीं है, तो रिलेशनशिप बना सकते हैं, वो आपकी चॉइस के ऊपर है, पर इन दिनों कोई प्रेग्नेंट नहीं होगी। जैसे महिला के ब्लीडिंग का टाइम ख़त्म होता है, यानी पीरियड्स ख़त्म होता है, दो दिन तक आपको वेट करना है। नेक्स्ट थ्री डेज पे आपको टू फिंगर से आपके प्राइवेट पार्ट पे टच करके देखना है कि किस टाइप का सिक्रेशन आ रहा है। तो जैसे ही एक दो दिन में आपको लगेगा कि थोड़ा बहुत चिपचिपा सा या तो आपके अंडरगारमेंट्स पे फील होगा या आप टिश्यू पेपर से चेक कर सकते हैं टच करके, पर मैं ये कहूँगा कि अपनी फिंगर से भी टच कर रहे हैं तो नाखून कटे हुए होने चाहिए और हाथ साफ साबुन से धो के ही टच करके आप ये फील करके देखें कि किस टाइप का सिक्रेशन आ रहा है। जैसे जैसे आप देखेंगे कि महिला के, अ, टाइम पीरियड के चार पाँच दिन बीतते ही एक टाइप का सिक्रेशन रिलीज होगा, वाइट होगा, पानी जैसा होगा, लिक्विड होगा, पतला होगा, है ना, गाढ़ा नहीं होगा, बिल्कुल वाइट सा पानी जैसा लिक्विड होगा। और थोड़ा थोड़ा आप ऐसे करोगे तो उसका एक धागा तातुनामा सा बनेगा। पर जैसे ही देखोगे कि तीन चार दिन बाद वो बहुत बड़ा सा तातुनामा बन रहा है, इसका मतलब जिस दिन आपको सिक्रेशन फील हो उस दिन से आपको रिलेशनशिप बनाना है। और मैक्सिमम चांस होते हैं कि वो सिक्रेशन जैसे जैसे बढ़ेगा तो आपका अंडा रिलीज होगा। एक दिन ऐसा होगा उस सिक्रेशन के दौरान ही, इसका मतलब ये है वो सिक्रेशन बच्चेदानी के मुंह से बाहर निकल रहा है, यानी बच्चेदानी का मुंह हमेशा, अ, एक सिक्रेशन से बंद होता है, पर जब ये महिला का अंडा बाहर निकलता है हार्मोनल चेंजेस की वजह से वो सिक्रेशन लूज होता है और वो बाहर आता है। इसका मतलब है कि महिला के जो प्राइवेट पार्ट है उसमें जो सिक्रेशन आएगा वो क्लियर वाइटिश होगा और एक धातु तातुनामा सा बनेगा। वो आप देख ही रहे हैं वीडियो में कि इस टाइप के तातु जब बन जाए तो आप समझ लो कि आपका अंडा रिलीज हो रहा है। पर आपको क्या करना है कि जिस दिन ही आपको सिक्रेशन फील हो, है ना, उसी दिन से इस टाइप का सिक्रेशन फील हो, उसी दिन से रिलेशनशिप बनाना स्टार्ट करना है। तो अब आप महिला को कई बार ये लगता है कि मैं रोज़ रिलेशनशिप बनाऊं या अल्टर डेज बनाऊं, तो आप चाहें तो रोज़ बना सकते हैं, पर मैं ये कहूँगा कि एक दिन छोड़ एक दिन मिनिमम ज़रूर बनाएं।
कोशिश कर सकते हैं कि जब तक आपका वो सिक्रेशन बाहर निकल रहा है, ये सिक्रेशन तीन या चार पाँच दिन तक चलता है, तो आप जब तक वो सिक्रेशन बाहर निकल रहा है और जैसे ही सिक्रेशन बंद हो जाए उसके भी दो दिन बाद तक आपको रिलेशनशिप बनाना है। ये ध्यान रखना, जिस दिन आपको सिक्रेशन फील हो उस दिन रिलेशनशिप बनाना है, और जिस दिन सिक्रेशन आपको आना बंद हो जाए, यानी महिला रोज चेक करेगी, वो चेक करना है दोपहर में और शाम को, यानी दोपहर में दो तीन बजे चेक कर सकती है, शाम को आठ नौ बजे चेक कर सकती है। वो जैसे ही सिक्रेशन फील हो महिला को ये रिलेशनशिप में रहना है। वो अल्टरनेट डेज यानी मतलब एक दिन छोड़ एक दिन तो ज़रूर रहना है। बाकी कोशिश आप कर सकते हैं, आपका पार्टनर हमेशा आपके साथ रहता है तो रिलेशनशिप आप रोज़ बना सकते हैं। अब इसमें दिन में कितनी बार का ऐसी कोई अवधारणा नहीं है, सफिशिएंट होता है एक बार भी, क्योंकि एक बार में भी जब पुरुष साथी का जो स्पर्म रिलीज होता है वो मिलियन ऑफ स्पर्म रिलीज होते हैं, और उनमें से बहुत सारे स्पर्म एग अगर महिला का सही टाइम पे बाहर निकलेगा तो उस टाइम मेच्योर एग निकलेगा। कई बार महिला के एग मेच्योर नहीं निकलते, पर जब अगर महिला की पीरियड साइकिल रेगुलर है तो मेच्योर एग निकलता है जो 20 एम एम का मिनिमम होता है। जो अंडा बाहर निकलेगा उसमें से कोई एक स्पर्म, एक स्पर्म ही अंदर जाएगा और वो एक स्पर्म फर्टाइल कर देगा, यानी मतलब वो प्रेगनेंसी का शुरुआत कर देगा। अब उस अंडे में जो एक स्पर्म अंदर गया है वो ट्रेवल करते हुए बच्चेदानी के अंदर आएगा, क्योंकि जो प्रेगनेंसी होती है वो ट्यूब के अंदर होती है, फेलोपियन ट्यूब की। कुछ लोग बोलते हैं कि ये ट्यूब बॉयज़ की है या ये ट्यूब बॉय गर्ल्स की है, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों ट्यूब हैं जो समान है। जो पुरुष के स्पर्म हैं वो किस ट्यूब में ज़्यादा जाते हैं, क्योंकि जो अंडा निकलता है वो भी एक केमिकल रिलीज करते हैं, उस वजह से वो उनको डायरेक्शन मिलती है और ज़्यादा से ज़्यादा स्पर्म उस अंडे की तरफ पहुंचते हैं, तो उनमें से एक अंडा भेद करेगा और वो प्रेगनेंसी होगी। अब थोड़ा सा आपको समझना है इस सिक्रेशन के बारे में। अब सिक्रेशन आपको टू फिंगर से नहीं समझ में आ रहा तो आप रोज़ चेक कर सकते हैं। जैसे आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल पीरियड्स खत्म होता है तो आप रोज़ चेक कर सकते हैं। यानी कई बार क्या होता है कि पूरे महीने महिला और पुरुष रिलेशनशिप में रहते हैं, पर एक दिन ऐसा आता है जब अंडा निकलता है और कोई ना कोई काम हो जाता है या किसी वजह से वो, वो दिन चूक जाते हैं एक दो दिन, और वो टाइम मिस होते ही उनको प्रेगनेंसी नहीं होती। उनको हताश होता है कि हमने तो पूरे महीने बनाया था। पर आपको थोड़ा सा ये देखना चाहे पूरे महीने ना बनाओ, पर वो सिक्रेशन होता है, लिक्विड होगा, वो बिल्कुल धागुनामा ताता बनेगा। आप देखेंगे कि वो जैसे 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 दो तीन दिन बाद में पूरा ऐसे ऐसे बिल्कुल तातुनामा धागा बन जाएगा, जो आप वीडियो में देख रहे हैं स्क्रीन पे आपको वो भी दिखाई दे रहा है। तो वो इस टाइम ऐसा है महिला का फर्टाइल। उन दिनों डिजायर इच्छा भी महिला की बढ़ जाती है, उसके टेम्परेचर में भी थोड़ा सा चेंजेज आता है। महिला के प्राइवेट पार्ट से कई बार येलो कलर का डिस्चार्ज आ रहा है या ग्रीन सा कलर का डिस्चार्ज है या जो दही है वैसा फटा फटा सा दूध फटा फटा सा जैसा डिस्चार्ज आ रहा है और उनको इचिंग की या बर्निंग सेंसेशन की या रिलेशनशिप बनाते हैं जब दर्द होता है तो ऐसे सिम्टम्स भी आ रहे हैं, तो इसका मतलब महिला के प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन है। आप उन दिनों रिलेशनशिप ना बनाएं, पहले अपना इलाज कराएं, ट्रीटमेंट लें, क्योंकि अगर प्रेगनेंसी हो गई तो फिर आपको दवाई खाने में भी प्रॉब्लम होगी, हर दवाई प्रेगनेंसी में नहीं दे सकते और वो इचिंग की प्रॉब्लम और वो इन्फेक्शन आपको कई बार तो अबॉर्शन करवा देता है या फिर आपको प्रेगनेंसी नहीं होने देता। तो मेरा यही सजेशन है, अगर ऐसी सिक्रेशन की प्रॉब्लम महिला को चल रही है तो पहले वो इलाज कराए और नेक्स्ट मंथ से आप ये कैलेंडर मेथड ही कहते हैं इसको, जो नेचुरल तरीका है सिक्रेशन से आप आसानी से पहचान सकते हैं कि उसको प्रेगनेंसी कब होगी। अब ये सिक्रेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आप चेक करोगे, तो आपको चेक करना है, बिल्कुल साफ हाथों से आपको चेक करना है। मैं हूं Mr Shyam, एम्स हॉस्पिटल में। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।